Hello everyone, welcome to machine mate. दोस्तों, आज की इस वीडियो सेशन में हम बात करने वाले हैं slot milling की। slot milling क्या होता है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। इसका एक नाम और है कीबे कटिंग, जो हम लोकल आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं उसको बोलते हैं कीबे कटिंग। अगर आपको कीबे करना हो, अगर आपको चाबी बैठाने के लिए या फिर चाबी गारा भी बोलते हैं, अलग अलग स्टेट वाइज जो एक लैंग्वेज है, इंडिया समझ ही रहे हो ना कितनी डिफरेंट लैंग्वेजेस है, बट जो भी है हमारा इंडिया तो ग्रेट ही है। फिलहाल दोस्तों उसको हम कीबे कटिंग बोलते हैं या फिर slot milling बोलते हैं। slot milling का अगर आपको प्रोग्राम बनाना हो तो उसके लिए क्या क्या जी कोड यूज होते हैं या फिर उसके लिए कौन सा प्रोग्रामिंग FORMAT यूज होता है, उसके अंदर कैलकुलेशन क्या होती है। अगर आपको मान लो ट्वेंटी का अगर आपको स्लॉट करना है तो आपको कितने का एंड मिल लेना है, ये सारी चीज़ें और एक लाइव प्रोग्रामिंग एग्जांपल के साथ हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो वीडियो पे बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपके पास कोई सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हैं, इसके लिए हम बिंदास बैठे हैं। तो दोस्तों चलिए आते हैं टॉपिक पे। तो दोस्तों अभी इसका प्रोग्रामिंग FORMAT समझेंगे हम सबसे पहले। उसके पहले हम ड्राइंग समझेंगे क्योंकि ड्राइंग काफ़ी ज़रूरी है। जो बोलते रहिए drawing is the language of engineer. तो ड्राइंग जो है वो एक इंजीनियर जो होते हैं, जो प्रोग्रामर्स होते हैं, उनकी लैंग्वेज है जिसके माध्यम से हम किसी भी कंपोनेंट को मैन्युफैक्चर करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं। तो इसका पहले हम ड्राइंग समझेंगे, एक प्री सिमुलेशन टूल पाथ समझेंगे जिससे आपको काफ़ी ईजी हो जाता है समझने में कि ये टूल पाथ कैसे जनरेट होगा, काम कैसे करेगा, बहुत सारी चीज़ जो है। चलिए अभी इसका पहले प्रोग्रामिंग FORMAT समझते हैं, फिर हम प्रोग्रामिंग एग्जाम्पल समझेंगे। ठीक है।
दोस्तों अभी आप जो देख रहे हैं ये एक मॉडल है और एक प्री सिमुलेशन टूल पाथ है, जिसके माध्यम से मैं आपको सही तरीके से टूल पाथ कैसे चलता है वो सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ। इसमें क्या है कि दो हमारे जो Slots है वो क्लोज हैं और एक जो लास्ट में मैंने आपको दिखाया वो open है। तो आपको मैक्सिमम दो टाइप के जो एप्लीकेशंस हैं इंडस्ट्री में वो देखने को मिल जाएंगे अगर आप slot milling करते हैं तो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अभी ये तो मॉडल थे खाली, ये एक जस्ट फॉर एग्जांपल के लिए था, बट अब मैं आपको एक ड्राइंग दिखाता हूँ। दोस्तों ये एक हमारे पास इस टाइप का ड्राइंग है, सेम वैसा ही है। ये क्लोज हमारे पास एक क्लोज स्लॉट का जो ड्राइंग है वो आपके सामने है। यहाँ पे देखो, ये जो आप देख रहे हो सारी चीज़ें आपके सामने है। इसका टोटल लेंथ है थर्टी एम एम और रेडियस है ट्वेल्व एम एम, बाकी जो सेंटर डिस्टेंस है वो एटीन एम एम है और विड्थ है वो ट्वेल्व एम एम है। अब मान लो इसकी डीप जो है वो अगर हम चार पाँच एम एम रखना चाहे तो रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ दस का एंड मिल, दस के एंड मिल से हम इसका प्रोग्राम बनाएंगे। बट उसके पहले आ, इसका जो प्रोग्रामिंग FORMAT है मैं आपको समझा देता हूँ। प्रोग्रामिंग FORMAT में ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बट आपको एक सब प्रोग्राम जो है वो समझने की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, बट एक चीज़ और है आपको मैं बता दूं, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और प्रिसीजन वाला काम हो जाता है। तो यहाँ पे आपको जो सीसी होता है यानी कटर कंपनसेशन होता है वो आपको एक्टिव करके चलाना है। तो वो सारी चीज़ें मैंने इस प्रोग्रामिंग FORMAT में यहाँ पे इंसर्ट कर दिया है। अगर आप डायरेक्ट इस प्रोग्रामिंग FORMAT पे अगर आप चलाना चाहो तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आपका प्रोग्राम परफेक्ट बनेगा। दोस्तों चलिए मैंने देखो यहाँ पे मैंने एक प्रोग्राम सब प्रोग्राम खोल लिया है। अब आपको समझाता हूँ कि इसमें क्या-क्या करना है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले वाली जो लाइन है आप देख रहे हो, वहाँ पे मैंने लिख दिया है सब प्रोग्राम और slot milling के लिए, slot cutting के लिए हम इसका यूज करेंगे। ठीक है, पहले लाइन में यहाँ पे G zero one, G ninety one, Z minus zero point two और फीट जो है वो नाइनटीन पॉइंट वन का आया है। दोस्तों ये लाइन जो हम प्रोग्राम करते हैं ये हम इंक्रीमेंटल में प्रोग्राम करते हैं। जो हमारा डेप्थ ऑफ कट होता है वो ये लाइन डिनोट करता है, जिसमें हम अपने जो हमारा पॉकेट होगा, जो हमारा स्लॉट होगा, उसका जो हम डेप्थ ऑफ कट रखेंगे यानी जिसको हम डीओसी बोलते हैं, वो हम इस लाइन में कमांड कर सकते हैं। बट उसका जो प्रोग्रामिंग होगा वो G91 में होगा, हम इंक्रीमेंटल मोड में करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब नीचे एक लाइन हमको लिखना होता है G90। G90 में क्या होता है कि ये जेड तो हमने कमांड कर दिया, बट हम हमको जो सर्कुलर एक इंटरपोलेशन होता है, लीनियर कटिंग मूव होता है, वो सारी चीज़ें कमांड करने के लिए हमको यहाँ पे G90 का यूज करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये सेकंड लाइन में आप देख रहे हो G90 का। अब जैसे मान लो ये कोई स्लोट है, ठीक है दोस्तों, अगर मान लो आपको इस तरह से आपको चलाना है, ठीक है, यहाँ से यहाँ जाए वापस आए, फिर इसको यहाँ पे हम जीरो में आ गए। ठीक है दोस्तों, इस तरह से अगर आपको चलाना है तो ये प्रोग्रामिंग FORMAT आपके लिए काफ़ी परफेक्ट बैठने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हमने जो प्रोग्राम है हमारा वो सेंटर में कॉल किया है, सेंटर से सारी कैलकुलेशन जो है वो मैंने रखी है और यहाँ पे जो डायमीटर होते हैं वो मैंने एक्टिव करके प्रोग्राम बनाया है। तो देखो दोस्तों, यहाँ पे आप G90 के बाद G42 या G41 जिस तरह से आप घुमाना चाहे उस तरह से आप G41 या 42 का यूज कर सकते हो। यहाँ पे मैं G42 का यूज कर रहा हूँ, जिस तरीके से अभी आपने देखा इस तरह से मैं घुमाऊँगा तो आपके सामने है सारा प्रोग्रामिंग FORMAT. सेकेंड लाइन जो है हमारी डी वन के नीचे वाली वो हमारी एक्स की वैल्यू है, उसके नीचे जो वैल्यू है हमारी वो वाई की आर की वैल्यू है, फिर एक्स की वैल्यू है, फिर वाई और आर की वैल्यू है, फिर हमने कैंसिल कर दिया है सारी चीज़ें, G40 डाल के कैंसिल कर दिया। ठीक है दोस्तों, वहाँ पे इसके बाद हम 99 डाल देंगे या हम 99 वो प्रोग्राम घूमता रहेगा। बट इसके लिए हमको एक मेन प्रोग्राम की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें हम ये प्रोग्राम को चलाएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो आ, सब प्रोग्राम का है। तो चलिए यहाँ पे आप एक प्रोग्राम लिख सकते हो, जैसा कि मैं आपको हर प्रोग्राम में सिखाता हूँ कि आप कोई ओ के साथ कोई नंबर के साथ प्रोग्राम लिखो। अगर आपका कटर का कुछ स्पेसिफिकेशन हो तो वो लिख सकते हो। बाद में आपको G ninety one, G twenty eight, Z zero, X zero, Y zero, ये सारी चीज़ें आपको बेसिक जो प्रोग्राम में मैं सिखाता हूँ वही है, बाकी कुछ नहीं है। इसके नीचे वाली जो लाइन है वो हमारी सेफ्टी लाइन है, G0, G सत्रह, G forty, G forty nine, फिर टूल चेंज करवा दिया है G90, G54। यहाँ से जो हमारा होता है वो वर्क ऑफसेट का जो हमारा पोजिशनिंग होता है वो होता है। और यहाँ पे एक्स वाई आप देख रहे हो, तो आपको क्या करना है कि जहाँ पे भी आपको स्लोट करना है, कीवे करना है, तो वहाँ पे आप, या अगर आपका सेंटर सही है तो ठीक है, नहीं तो आप जो भी आपका सॉफ्ट है या फिर कुछ भी है, आप वहाँ से शिफ्ट करके आप जो उसका लोकेशन है वो आप सेंटर में कर दो, तो आपको प्रोग्रामिंग करने में काफ़ी इजी होगा। ठीक है दोस्तों, ये आरपीएम जो भी है वो मैंने डाल दिया। यहाँ पे जो हाइट है, ये सारी चीज़ें जो आपको बेसिक सब प्रोग्राम में इनपुट करनी पड़ती हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे है। इसके अलावा आपको G0 Z1 पे कॉल किया है, ये तो मेन प्रोग्राम है, इसमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बट देख लो दोस्तों, G01 के बाद यहाँ पे आपको सब प्रोग्राम को ही कॉल करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए दोनों प्रोग्राम को हम एक जगह पे लगा लेते हैं, फिर मैं आपको समझाता हूँ। सब प्रोग्राम को एक साइड कर देते हैं, मेन प्रोग्राम को एक साइड कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, ये आपके सामने मेन प्रोग्राम और सब प्रोग्राम दोनों चलिए सेट कर लेते हैं, इसको थोड़ा साइड में कर लेते हैं, क्योंकि दोनों अगर आपके सामने रहेगा तो काफ़ी समझने में इजी हो जाता है, तो अच्छा रहता है। ठीक है दोस्तों, देखो ये आपके सामने सब प्रोग्राम है, ठीक है, और ये बगल में आपके पास मेन प्रोग्राम है, दोनों अगल बगल हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे एक पेन ले लेता हूँ। ये आप सारी चीज़ें देख रहे हो, यहाँ से G zero one Z zero के बाद यहाँ पे हमने कॉल किया है M ninety eight P twelve L ten. दोस्तों यहाँ पे जो लूप होता है हमारा, वो हम हमको काउंट होता काउंट करना होता है, वो बहुत प्रिसाइजली हमको काउंट करना होता है कि जैसे मान लो मैं अगर पॉइंट टू का कट दे रहा हूँ तो एक एम एम में हमारे जो पास हो गए वो पाँच पास हो गए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा एल आएगा वो टेन आएगा। ठीक है, उसी बेस पे मैंने यहाँ पे जो एल रखा है वो टेन रखा है। आप जितना भी कट को प्लस माइनस करते हो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे जो लूप होगा आपको M ninety eight P twelve के बगल में ये देख रहे हो टेन लिखा है मैंने, तो वहाँ पे आपको एडजस्ट करना होगा। ठीक है, यहाँ पे अगर आप एडजस्ट कर ले कर लोगे तो अच्छा रहेगा, अदरवाइज जो डीप है वो प्लस माइनस हो जाएगी। जैसे अगर मान लो आप जो भी काउंट करके रख रहे हो उसे डीप माइनस हो रही है या प्लस हो रही है, तो आप उसके ऊपर जो G zero one Z zero वाली लाइन है वहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। ज़्यादा प्लस हो रहा होगा पॉइंट वन तो माइनस कर सकते हो, माइनस हो रहा है तो प्लस कर सकते हो। वहाँ पे एक आध दो पॉइंट का जो भी आपका फेरफार है, वेरिएशन है, वो आप वहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ये मेन प्रोग्राम जो है वो सिंपल है, सीधा सा है, जैसा हम सबका मेन प्रोग्राम लिखते हैं वो वैसा ही है। जो लूप है आपका वो लूप देख रहे हो आप, ये लूप जो है वो आपको काउंट करके थोड़ा प्रिसाइजली रखना है। बाकी हम वही है सी सीधा G zero Z fifty M zero five M zero nine, फिर यहाँ पे N2 डाल देंगे, बस उठा देंगे दूसरा, ख़त्म काम। तो ये प्रोग्राम हमारा कंप्लीट हो गया दोस्तों। बट अभी जो हमारा मेन गेम है वो बाकी है। बाकी क्या है, ये तो हमने खाली मेन प्रोग्राम लिखा है, यहाँ तक आप अगर आप देख रहे हो तो ये तो खाली मेन प्रोग्राम था, बट इसके अंदर का जो गेम है वो बाकी है। ठीक है दोस्तों, गेम बोले तो हमारा जो प्रोग्राम है वो बाकी है। अब देखिए यहाँ पे मैंने अभी आपको समझाया, ये सब प्रोग्राम का जो प्रोग्रामिंग फॉर्मेट है यहाँ पे रख दिया है। अब आपको क्या करना है, ये आपको सिंपल सा ये आपके सामने ड्राइंग आ गया, देखो दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपने सेंटर में बुला लिया G zero G fifty four G ninety X zero Y zero centre में कॉल कर लिया। फिर क्या करने का है, यहाँ पे सेंटर में आ गया। अब इस पॉइंट में हम आएंगे तो यहाँ पे कितना आएगा हमारा y माइनस छः आएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो डेप्थ ऑफ कट के बाद जी नाइन्टी के बाद हमारे G forty two D one Y minus six point zero, यहाँ से फीट जो है वो आप देना चाहो तो दे सकते हो। अब हम उसके माइनस वाले पॉइंट पे आएंगे जहाँ पे रेडियस का जो स्टार्टिंग है वो है, तो हमारा ये टोटल देख रहे हो आप अठारह एम एम है, तो उसको हम डिवाइड बाई टू करेंगे तो ये आएगा हमारा नौ एम एम। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम x minus nine point zero कर देंगे तो हमारा इस पॉइंट पे आ गया माइनस नाइन पॉइंट जीरो पे, nine minus nine point zero पे ये हमारा टूल आके खड़ा हो गया। अब यहाँ से हमको क्या करना है, यहाँ से हमको रेडियस में घुमाना है। ठीक है दोस्तों, तो ये रेडियस कैसे डालेंगे, आई जे के में अगर आपको प्रोग्राम करना नहीं आता तो ये प्रोग्रामिंग फॉर्मेट यूज कीजिए, ये काफ़ी बेस्ट है और ईजी है। मैं मैक्सिमम प्रोग्राम है ना इसी में करता हूँ, ये फटाफट हो जाता है। तो जितना आपका रेडियस हो वो डालो यहाँ पे जी जीरो टू, यहाँ पे वाई सिक्स आर सिक्स, क्योंकि ये ट्वेल्व एम का डायमीटर है तो हमारा रेडियस है वो सिक्स एम एम आएगा। डाल दिया, वापिस वही वैल्यू जो हम यहाँ से माइनस नाइन एम एम गए थे वो प्लस डाल दिया। फिर हमको जो रेडियस हम यहाँ से घुमाए थे आगे वाले से, वहाँ से हमको फिर वापस माइनस आ जाना है, Y minus six R six, फिर G40 करके हमको डाल देना है। फिर कहाँ पे X0 आ गए। ठीक है दोस्तों, ये सेंटर में जहाँ से स्टार्ट किए थे, अब G40 डाल देंगे, Y0 आ जाएगा, ख़त्म। M99 डाल देंगे, ये प्रोग्राम को रिपीट करता रहेगा। अब मान लो अगर आपको ये अगर आप 12 का स्लॉट कर रहे हो तो उसमें अगर आपको एडजस्ट करना हो कि नहीं 12.02 या 03 रखना है तो आप रख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पे ही क्लोज करते हैं, लेकिन आप अपने विचार, आपके सवाल कमेंट में ज़रूर दे सकते हैं, हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। अगर आपके पास कोई ड्राइंग हो, कोई क्वेरी हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं आपको प्रोग्रामिंग सपोर्ट पूरी सही तरीके से दूंगा, प्रोग्राम बना के भेज दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल पे बने रहिए।